Hello everyone, welcome to learningscience. आज का हमारा टॉपिक है electricalconductivityandtemperaturedependace। आज हम देखेंगे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी और टेम्परेचर डिपेंडेंस को n typesemiconductor में। और यहाँ पर जो न्यूमेरिकल है वो दिया है और इसमें हमने निकाला है Fermi energy N type semiconductor के लिए। जो n typesemiconductor है उसमें एक donor level भी आता है जिसमें हमें एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स मिलता है। जो इलेक्ट्रॉन्स नॉर्मली प्रेजेंट है conduction band में, उसके साथ साथ donor level के भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और यहाँ पर जो है कुछ इलेक्ट्रॉन्स p type semiconductor में acceptor level में चला जाएगा क्योंकि यहाँ पर जाना ईजी है, कम energy चाहिए, ठीक है, as compare to conduction band. तो यहाँ पर होल्स की concentration ज़्यादा होगी, ठीक है। इस वाले लेवल में जाके होल्स बनाना बहुत आसान है क्योंकि ये लेवल थोड़ा नीचे प्रेजेंट है, यहाँ पर जाने के लिए हमें कम energy चाहिए। तो ये था हमारा n टाइप और p type semiconductor जिसमें एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स आता था n टाइप में, p टाइप में एक एक्स्ट्रा होल आता था। ना हम लिखते हैं n typesemiconductor, इसमें क्या होगा, एक जो है conduction band होगी और दूसरा जो है वैलेंस बैंड होगी, ठीक है। energy level बना रही हूँ n typesemiconductor का और इन दोनों के बीच में गैप होगा जिसको हम कहते हैं फॉरबिडन गैप। और conduction band, conduction band के जस्ट नीचे हमारा donor energy level होगा। n टाइप में हमारा donor एटम आता है, उसका लेवल यहाँ पर प्रेजेंट होगा जस्ट नीचे conduction band के। और ये जो ED और EC है, लोएस्ट conduction band का energy level और जो donor level है उसके बीच में होगा हमारा Fermi level। वैलेंस बैंड में क्या होता है, वैलेंस बैंड में होल्स होता है और ये होल्स जो है वो इलेक्ट्रॉन के ऊपर जाने की वजह से होंगे। तो ऊपर जो है कुछ इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं energy अब्जॉर्ब करके, उसके वजह से वैलेंस बैंड में होल्स आया है, ठीक है। और donor level में जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है, impurity एटम का एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन वो आएगा donor level में। तो ये फिगर हमने पहले बनाया था। यहाँ पर क्या होगी, यहाँ पर जो फ्री इलेक्ट्रॉन का concentration है वो हमारा बराबर होगा डेंसिटी ऑफ donor एटम्स के। इसका मतलब क्या है कि इस लेवल में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ पर इजीली जा सकते हैं, energy गैप कम है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर टेम्परेचर इंक्रीज होगी, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगी सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन्स इस conduction band में पहुंचेगा वो donor लेवल्स का होगा, ठीक है। तो जो हमारा नंबर डेंसिटी होगा इलेक्ट्रॉन्स conduction band में वो donor atoms के डेंसिटी के बराबर होगा। ये दोनों concentration सेम होगा क्योंकि जैसे ही हम ज़ीरो केल्विन से ऊपर टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ पर चले जाएंगे, बाकी कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं होगा। तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन है उसका concentration और यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स गए हैं उसका concentration, जिसको हम स्मॉल एन सी के साथ डिनोट करते हैं, दोनों इक्वल होगा, ठीक है। फिर उसके बाद वैलेंस बैंड में से यहाँ पर जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, उसके लिए energy ज़्यादा चाहिए। आप देख सकते हो energy गैप को। We know that हमने पहले निकाला था number density of electrons in conduction band, उसका फॉर्मूला लगेगा यहाँ पर, वो हमारा बराबर होगा two, two pi M E star K T divided by H square whole power three is to two, फिर आएगा exponential of E F minus E C divided by K T. ये नंबर डेंसिटी है conduction band में इलेक्ट्रॉन्स का, कोई भी इलेक्ट्रॉन्स हो, donor level से आए, वैलेंस बैंड में से आए या दोनों में से आए या किसी एक में से आए, उसको रिप्रेजेंट करता है हमारा एन सी। यहाँ पर मैं फिगर फिर से एक बार ड्रॉ करती हूँ, जहाँ पर नीचे होगा हमारा वैलेंस बैंड, ऊपर होगा conduction band और यहाँ पर होगा donor level. अब donor level में जो donor impurity atom है उसके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, वैलेंस बैंड में जो हमारा जर्मेनियम है उसके इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, जो कोवेलेंट बॉन्ड्स में इन्वॉल्व थे वो वाले इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे। सबसे पहले जब टेम्परेचर इंक्रीज होगी ये सारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर चले जाएंगे क्योंकि गैप कम है, गैप कम है, energy गैप, ठीक है, और ये खाली बन जाएगा, पॉजिटिव यहाँ पर आ जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं, ये सारे इलेक्ट्रॉन्स ऊपर चले जाएंगे। तो हम क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन का concentration होगा वही concentration ऊपर वाले conduction band में होगा, वही हमने लिखा है N C is equal to N D. अब ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो चले गए हैं उसके वजह से जगह खाली रहेगा, जिसको हम होल्स कहते हैं, जिसको हम पॉजिटिव मानते हैं, ठीक है। तो जो number of vacant donor state होगा वो कितना होगा, होल्स का concentration कितना होगा, सबसे पहले हमें लिखना है कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थी, जो कि है एन डी इस वाले लेवल में। फिर उसके बाद हमें लिखना है प्रोबेबिलिटी ऑफ होल्स, जो कि 1 माइनस एफ ऑफ ई के बराबर होगा। एफ ऑफ ई यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है, 1 माइनस एफ ऑफ ई जो है वो प्रोबेबिलिटी ऑफ होल्स होता है। हमने पहले भी किया है, पहले टॉपिक में, for holes 1 minus F of E जो है वो क्या दिखा रहा है, हमें प्रोबेबिलिटी दिखा रहा है होल्स का।
अब ई डी लिखेंगे क्योंकि energy हमारा यहाँ पर donor level का है, ठीक है। तो number of vacant donor states जो है वो हमारा इतना होगा, ये एन डी नहीं है, ठीक है, इतना होगा। और वो जो है हमारा बराबर होगा number of vacant donor state जो है वो कैपिटल एन डी के बराबर होगा। जितने electrons गए हैं उतने होल्स होंगे, उतने खाली जगह होगी पॉजिटिव, ठीक है। ये जो एन डी है हमारा वो एन सी के बराबर है, तो ऑटोमेटिकली ये टर्म जो है वो एन सी के बराबर होगा। ये जो होल्स है वो electrons के बराबर होगी, तो electrons जो है वो एन सी के बराबर है, तो यहाँ पर एन सी आएगा, ठीक है, वही चीज़ लिखा है। अब एन सी के जगह पर उसका वैल्यू हम पुट करेंगे जो कि ये वाला है, उसको हमें लिखना है, और वो हमारा बराबर होगा N D one minus F of E के। और ये जो टर्म है एक्सपोनेंशियल के आगे उसको हम कैपिटल एन सी से लिखते हैं, तो इसके जगह पर हम लिखेंगे एन सी, फिर हम लिखेंगे एक्सपोनेंशियल वाला टर्म, और वो हमारा बराबर होगा N D one minus F of E के। एफ ऑफ ई डी हम लिखेंगे क्योंकि energy हमारा donor level का है, ठीक है। अब हमें पता है, ये हमने पहले किया है, one minus F of E जो है वो इतना आता है। ये concentration वाले टॉपिक में होगा, नंबर डेंसिटी वाले। हम लिखेंगे one minus F of E is equal to exponential of E minus E F upon K T. फिर energy कौन से वाले लेवल का है, donor level का है, तो ई के जगह पर हमें लिखना है ई डी, तो one minus F of E D जो है वो exponential of E D minus E F upon K T के बराबर होगा, और इस वैल्यू को हमें पुट करना है ऊपर। पुट करने के बाद जो आता है उसको मैं लिख देती हूँ इस वाले पेज पर, N C exponential of E F minus E C upon K T is equal to N D exponential of E D minus E F upon K T आएगा। फिर हम साइड चेंज करेंगे, एन सी को इस साइड लाना है और ये जो एक्सपोनेंशियल वाला टर्म है उसको इस साइड लाना है, तो डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। तो N D upon N C जो है वो हमारा बराबर होगा exponential of E F minus E C upon K T, और इसको हम डिवाइड में लेकर आएंगे तो बनेगा exponential of E D minus E F upon K T. वही टर्म है, ठीक है, साइड चेंज किया है तो डिवाइड में आ जाएगा। तो लिखते हैं यहाँ पर हम term exponential of E F minus E C upon K T. इस वाले टर्म को जब हम ऊपर लेकर जाएंगे तो जो टर्म प्लस में है वो नेगेटिव बन जाएगा एक्सपोनेंशियल के अंदर, और जो टर्म नेगेटिव है वो पॉजिटिव बन जाएगा, यानी कि ई एफ पॉजिटिव होगा, ई डी नेगेटिव होगा, ठीक है। डिवीजन वाले टर्म को हमें लिखना है डिवाइड में, उसमें कोई चेंज नहीं होगी। फिर N D upon N C जो है वो एक्सपोनेंशियल ऑफ इन टर्म्स को हमें प्लस करना है, सिर्फ ऊपर वाले टर्म्स को प्लस करना है, होल डिवाइडेड बाय के टी लिखना है, ऐसा हम कर सकते हैं। यहाँ पर हमने अप्लाई किया है when the bases are same powers are added. Taking log on both sides, दोनों साइड पे हमें लोगैरिथम लेना है, तो log of N D upon N C जो है वो हमारा बराबर होगा log of exponential of E F minus E C plus E F minus E D upon K T के। यहाँ पर ई एफ दो है तो आएगा two E F minus E C minus E D upon K T के। लॉग और एक्सपोनेंशियल एक दूसरे का इनवर्स है तो हो जाएगा कैंसिल, बचेगा यहाँ पर log of N D upon N C two E F minus E C minus E D upon K T. अब इसको हम अलग भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो वही करेंगे, two E F upon K T लिखेंगे, फिर माइनस को कॉमन बाहर निकालेंगे, अंदर बचेगा positive E C plus E D एक साथ है, ब्रैकेट हमें यूज करना है, अपॉन के टी आएगा। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, इस वाले टर्म को लिखना है log of N D upon N C, इसका साइड चेंज करेंगे तो प्लस बन जाएगा, plus E C plus E D upon K T, और वो हमारा बराबर होगा two E F upon K T के। फिर सिर्फ ई एफ को हमें रखना है तो के टी का साइड चेंज करना है और टू का साइड चेंज करना है, तो यहाँ पर के टी अपॉन टू से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो के टी अपॉन टू हमें लिखना है, ई एफ को पहले लिख देते हैं is equal to K T upon two log of N D upon N C. K T और टू का साइड चेंज किया है, ठीक है, और यहाँ पर के टी अपॉन टू आएगा। फिर ये वाला टर्म हमें लिखना है E C plus E D divided by K T. K T cancel हो जाएगा, बचेगा यहाँ पर E F is equal to E D plus E C divided by two plus K T upon two log of N D upon N C. यही है हमारा Fermi energy N type semiconductor के लिए। नाउ अगर हमारा टेम्परेचर ज़ीरो केल्विन है तब ये टी ज़ीरो होगा, ई एफ हमारा बराबर होगा E D plus E C upon two के। ज़ीरो केल्विन पर ये जो है donor और ई सी के एग्जैक्टली बीच में प्रेजेंट होगा। नाउ बुक में देखते हैं, बुक में लिखा है टॉपिक का नाम, we have seen that addition of small amount of donor और acceptor impurity. हमने देखा है जब हम थोड़ा सा amount of donor impurity add करते हैं या acceptor impurity ऐड करते हैं तो उससे क्या होता है, उससे जो है बहुत सारे charge carriers हमें मिलता है extrinsic semiconductor में। Produces a large number of charge carriers in an extrinsic semiconductor. Extrinsic semiconductor में बहुत सारे charge carriers produce होता है। इनफैक्ट ये जो नंबर है वो इतना ज़्यादा होता है कि वो जो है जो conductivity है हमारे semiconductor का उसको मेनी टाइम्स इंक्रीज कर देता है as compare to intrinsic semiconductor room temperature पर, जो प्योर semiconductor है उसके कंपैरिजन में। तो हम स्टडी करते हैं carrier concentration के चेंज को, Fermi level को और conductivity को n type और p type semiconductor में। आज हम n type semiconductor को देखेंगे। N type semiconductor में क्या होगा, जो donor level है हमारा जिसका energy है ED, वो जो है conduction band के नीचे प्रेजेंट होगा। ये हमने फिगर में देखा था पहले, ठीक है, 6.81b में दिखाया है, यहाँ पर है, ये है हमारा donor level जो कि conduction band के नीचे प्रेजेंट है। ज़ीरो केल्विन पर जितने भी donor level है वो सारे फिल्ड होंगे विद electrons, उसमें electrons प्रेजेंट होगा, ठीक है, donor level में electrons प्रेजेंट होगा ना। जैसे ही हम ज़ीरो केल्विन से टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे, थोड़ा सा जो electrons है हमारे donor में वो जो है ionised हो जाएंगे, यानी कि वो खाली बन जाएगा और Fermi level जो है उसको हम एक्सपेक्ट करेंगे half way between donor level and bottom of conduction band. Conduction band और donor level के एग्जैक्टली बीच में प्रेजेंट होगा। जो N type of semiconductor है हमारा उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन concentration जो है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होगा डेंसिटी ऑफ donor atoms के, यानी कि इसमें जो electrons प्रेजेंट होंगे वो donor एटम्स के electrons होंगे, ठीक है। तो NC और ND जो है वो इक्वल होगा, इसमें जो electrons है वो donor का होगा, वही कहता है ये वाला इक्वेशन। NC का वैल्यू हमने पहले निकाला था, उसको हम लिखेंगे। अब जो खाली स्टेट है, वेकेंट स्टेट है, जिसको हम ionised donor स्टेट भी कहते हैं, उसका नंबर जो है वो ND into probability के बराबर होगा, जो कि 1 minus F of ED है। 1 minus F of E exponential of E minus E F upon K T के बराबर आता है। इस वाले टॉपिक में फॉर होल्स हमने किया था, ठीक है, हम होल्स ही निकाल रहे हैं, होल्स का प्रोबेबिलिटी। तो 1 minus F of E D के जगह पर हमें लिखना है E D minus E F upon K T का एक्सपोनेंशियल, एन डी यू ही आएगा, ठीक है। और ये जो है वो हमारा एन सी वाला वैल्यू है। फिर हम साइड चेंज करेंगे, N D upon N C जो है वो इतना आ जाएगा। इसको डिवाइड में लेकर जाएंगे और ऊपर लाएंगे तो उसका साइन चेंज होगा, हमें पता है एक्सपोनेंशियल का साइन चेंज होता है जब हम ऊपर नीचे लेकर जाते हैं। दोनों साइड पर लॉग अप्लाई करना है तो यहाँ पर एक्सपोनेंशियल वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। इसको अलग से डिवाइड, यहाँ पर दो ई एफ है तो उसको हम लिखेंगे, फिर अलग के टी से डिवाइड करेंगे। फिर उसके बाद हमें ई एफ निकालना है जो कि यहाँ पर है, जो कि इतना आएगा। ज़ीरो केल्विन पर ई एफ हमारा E D plus E C upon two के बराबर होगा। तो ये है हमारा Fermi energy temperature T के वक्त और टेम्परेचर ज़ीरो केल्विन पर एन टाइप ऑफ semiconductor में।
तो आज हम इतना ही करेंगे, इस टॉपिक में इतना ही आएगा। बाकी जो रिमेनिंग है उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगी। Thanks for watching.